जी हाँ दोस्तों सपने साकार होने वाले हैं हमारी लोटरी लगने वाली है दरसल दोस्तों राजा मौली विद महाभारत जैसे बड़े कॉंसेप्ट के साथ ओ माई गॉड मतलब हिस्ट्री क्रियेट होने वाली है आँ ठीक है अभी नहीं कुछ सालों बाद लेकिन होने तो वाली है दरसल दोस्तों जब से राजा मौली ने ये अनौन्स किया है कि वो आज नहीं तो कल महाभारत के काम को शुरूर जरूर करेंगे वो कहते हैं कि हर मूवी के साथ मैं कुछ न कुछ सीख रहा हूँ जिसके बाद मैं महाभारत जैसे बड़े एक प्रोजेक्ट को लेकर शुरू करूंगा बचे सुनने भर की दिरी थी दोस्तों हमारी तो लोटरी मानो निकल गई क्योंकि राजा मौली का जादू हमने बाहुभली और आरार जैसे फिल्मों में देखा अब सोचो ऐसा डिरेक्टर जिसने मतलब लिटरली कमाल का डिरेक्शन दिखाया है अपनी क्रियेटिविटी से अपने डिरेक्शन के स्टाइल से वो अगर महाभारत जैसे बड़ी प्रोजेक्ट को हाथ मिलेगा और वो ऐसा नहीं है कि बस मूवी बना देना है वो मतलब एक एक प्रोपर एक एक चीज़ पर रिसर्च करते हैं वो ऐसा है कि मानो उन्होंने अगर किसी स्क्रिप्ट को चुना है ना उसके बाद आप अगर उस स्क्रिप्ट को बेच दो वो कडोडों में भी कैगी क्यों कि अगर राजा मौली ने इस स्क्रिप्ट को सेलेक्ट किया है तो इस स्क्रिप्ट में कुछ तो बात होगी लेकिन दोस्तों ये फिल्म आने में अभी बहुत समय बाकी है दरसल एक इंटिव्यू के दौरान जब राजा मौली सी ये पूछा गया क्या आप सच में महाभारत जैसे प्रोजेक्ट को करना चाहते हैं तब राजा मौली ने कहा कि जी हाँ ये मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है और अगर मैं इसे हाथ में लेता हूँ यानि कि अगर मैं इसे बनाता हूँ तो कम से कम इसे दस पार्ट में बनाऊंगा कम से कम एक साल तो मुझे सिर्फ इस पर रिसर्च करने पर लगेंगे यानि कि दोस्तों ऐसा हो सकता है कि 2025 या 26 से राजा मौली इस प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू कर दे और दोस्तों जब यह फिल्म सिनमा हौल में लगेगी तो लिटरली धमाका होगा क्योंकि आप ही सोचो राजा मौली का दिमार और महाभारत जैसे अल्टिमेट स्टोरी के साथ मतलब लिटरली बोल रहा हो मतलब यह फिल्म अगर बनती है तो मेरे ख्याल से इसमें 5-6,000 करोड का बजट लगेगा लेकिन जब यह फिल्म रिलीज होगी आँख बंद करके यह फिल्म कम से कम 15-20,000 करोड तो कमा ही लेगी क्योंकि अब राजा मौली एक ऐसे ब्रैंड बन चुके है कि किसी भी फिल्म के पीछे में अगर राजा मौली का टैग लगा दिया जाए तो वो फिल्म पिरना किसी प्रमोशन के भी 7-800 करोड तक नमा लेगी राजा मौली अब नाम ही काफी है लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं कि माभारत से पहले राजा मौली और महेश बाबु के एक फिल्म आ रही है जो कि ट्रिलोजी में होगी जो कि SSMB 28 है रिपोर्ट्स के हिसाब से तो ये भी फिल्म ब्लॉक बस्टर रहेगी और महेश बाबु के साथ राजा मौली मतलब तबाही मचेई ठैर दोस्तों कि आप भी माभारत जैसे बड़े प्रोजेक्ट के साथ राजा मौली का वेट कर रहे हैं अगर हाथ कॉमेंट में लिखना ना भूले और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो